प्रधानमंत्री मोदी सोमवार को झारखंड के डाल्टेनगंज में थे।
भवनाथपुर से श्रीमान भानु प्रताप शाही जी,
मंच पर उनके साथ ईडी के एक और आरोपी भानु प्रताप साही भी थे। बीजेपी ने भानु प्रताप साही को पार्टी का विलय कराया, उनकी पार्टी का, और उन्हें भवनाथपुर से टिकट दिया है। प्रधानमंत्री ने इनका परिचय कराया और भानु प्रताप साही ने भी प्रधानमंत्री के साथ भारत माता की जय कहा।
भवनाथपुर से श्रीमान भानु प्रताप शाही जी,
भानु प्रताप साही ने 2019 के हलफनामे में कहा है कि उनके अनुसार अलग अलग छह मामलों में चार्जशीट है, सीबीआई, ईडी के, हत्या के और एससी एसटी एक्ट के। 2011 में हत्या के प्रयास के भी मामले हैं। 2011 में भानु प्रताप साही ने 130 करोड़ के दवा घोटाले के मामले में सीबीआई के स्पेशल कोर्ट के सामने सरेंडर किया था।
भवनाथपुर से श्रीमान भानु प्रताप शाही जी,
जो इस वक्त प्रधानमंत्री के साथ मंच पर दिखाई दे रहे हैं, वो जेल भी गए थे, दो साल जेल में रहे। भानु प्रताप साही को प्रधानमंत्री मोदी के साथ आप देख रहे हैं। उसी मंच से प्रधानमंत्री ने कहा कि उन्होंने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया है, यह सुना जा सकता है। भानु प्रताप साही मधु कोड़ा सरकार में स्वास्थ्य मंत्री थे।
भवनाथपुर से श्रीमान भानु प्रताप शाही जी,
कोड़ा सरकार के भ्रष्टाचार को उजागर करने वाले सरयू राय को बीजेपी ने इस बार टिकट नहीं दिया। 2015, 16 और 18 में ईडी ने भानु प्रताप साही की संपत्तियों को जब्त करने के आदेश दिए थे।
हुसैनाबाद से श्रीमान विनोद सिंह जी, गढ़वा से श्रीमान सत्येंद्र तिवारी जी, भवनाथपुर से श्रीमान भानु प्रताप शाही जी। यहां सरकारें पिछले दरवाजे से बनती और बिगड़ जाती थी, क्योंकि उनके मूल में स्वार्थ होता था, करप्शन होता था। इन स्वार्थी लोगों में झारखंड की सेवा की कोई भावना नहीं। इन स्वार्थी लोगों के गठबंधन का एकमात्र एजेंडा है सत्ता भोग और झारखंड के संसाधनों का दुरुपयोग।
अजीत पवार और भानु प्रताप साही बता सकते हैं कि उन्हें अब कैसा लग रहा है, वो हंस रहे हैं या जनता हंस रही है। जो व्यक्ति प्रधानमंत्री के साथ मंच पर खड़ा हो, क्या उसके खिलाफ ईडी अब कार्रवाई करेगी? अब उस जांच का क्या होगा?